सूरिया ने निजिलेंडियों का फोड़ा, सूरिया ने लास्ट को अभरो में निजिलेंड के गेंदबाजों को सास तक नहीं लेने दिया हाला कि टीम साउधी ने हैटरी बिकेट लिये, लेकिन साउधी का हैटरी बिकेट कोई काम नहीं आया और हार्दिक पांडिया के टोली ने न्यूजिलेंड के टीमों पर बिजाई हासिल कर ली और हार्दिक पांडिया के टोली ने यह साबित कर दिया कि हम बच्चे नहीं खुखार है जहां कदम रख दे उहां पर काम करते तमाम है और हार्दिक पांडिया की या कप्तानी सूजबुरी पारी ने यह टीम इंडिया को एक नाय संकेत देती है कि आने वले समय में हार्दिक पांडिया की कप्तान बन सकते हैं हुआ दोस्तो नमस्कार हमारे channel से जुधने के लिए तो चलिए आब हम बात कर लेते हैं मेज की न्यूजलेंड के कप्तान के लिए मिलियम्सम ने ताह जीद कर टीप इंडिया को बैटिंग के लिए नीमंत्र दिया और टीम इंडिया के प्रण और उनके बाद आये सूर्जय कुमार यादो के साथ इसान किश्यन ने थोड़ी बहुत देर तक साथ दी लेकिन उन्होंने भी 31 ग्योदों में 36 अंबना का आउट हो गए और उनके बाद आये सूर्य कुमार यादो और हार्दिक पांडिया ने मिलकर संदार पारी खेली और सूर्य कुमार यादो ने जब मानना इस्टार्ट किया तो निजुलेंड गेंद बाजो का हालत खराब हो गया सूर्य कुमार यादो ने अपने इनिंग में जवरदस्त एक सेक छक्के लगाए और सूर्य कुमार यादो ने महज 33 गेंदों में अपना पहले हाप संचरी बनाए उसके बाद सूर्य कुमार यादो के ऊपर सैतान सवार हो गया और ऐसे मार रहे थे जैसे कि निजुलेंड गेंद बाजों के साथ खेलवाड कर रहे हैं कभी एक्ष्टा कवर के ऊपर से तो कभी पीछे चारोत्र बस बंडर ही बिटो रहे थे और माजर लास्ट के चौधाई बोल में सूर्य कुमार यादों ने 50 बना दिया और उस तरह सूर्य कुमार यादों ने 49 गिदों में अप करके टीम साउदी ने अपने करियर का दूसरा हैटर की बिकेट ले लिए और इस तरह से टीम इंडिया ने 20 ओवरों में लागतार बिकेट खोती गई हलाकी कप्तान केन विलियम शम दूसरे एंड से टीके रहे लेकिन अन्त में उन्होंने भी कप्तान केन विलियम शम एक सटन बनाकर आउट हो गए और न्यूजिलेंड की टीम महज 19 ओवर में 126 अन बनाकर आल आउट हो गई और भारत की गेंदब 24 ओवरों में 24 रन देकर दो बिकेट लिये और टीम इंडिया इस तरह से 55 रनों के संदार जीत कर ली और सीरीज में एक से आगे बढ़ गई तो क्या लगता है कि दोस्तों अगला में जीत कर टीम इंडिया टीट्वेंटी सीरीज अपने नाम कर सकती है कमेंट सेक्षन में कम पताईएगा और यहारे वीडियो अच्छे लगी हो तो एक लाइक करना ना भूलिएगा तब तक लिए चलते हैं और अगले वीडियो में इसी जो जुरून के साथ मिलते हैं जहिंद बंदे मातरा